Hello friends, I am professor Rakesh Aswani. Study tips channel में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का जो हम टॉपिक कवर करने जा रहे हैं उसका नाम है principles of management. Principles of management एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कई बार Board exam में पूछा गया है। इतना ही नहीं, ये इतना इंपॉर्टेंट है कि ये हमें डे टू डे लाइफ में भी हेल्प करता है। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं टॉपिक जिसका नाम है principles of management. दोस्तों, इस वीडियो को शुरुआत से लेकर अंत तक बहुत ध्यान से देखें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप सबसे रिक्वेस्ट है जल्द से जल्द इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि फ्यूचर वीडियोस का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं 14 principles of management by henry fayol. Henri fayol की बात करें तो इस बंदे की एक छोटी सी कहानी है। ये बंदे का जन्म हुआ 1841 में and he was a French mining engineer. ये बंदा एक माइनिंग कंपनी में इंजीनियर कम, इंजीनियर का जॉब करता था और इस तरह से उसने बहुत हार्डवर्क की, बहुत मेहनत किया और आगे चल के ये उस कंपनी का चीफ मैनेजिंग डायरेक्टर, आप सीईओ या मैनेजिंग डायरेक्टर भी कह सकते हैं, तो ये उस कंपनी की एक हाई लेवल पोस्ट पे पहुंच गया। इतना ही नहीं, रिटायर होने के बाद इन द ईयर 1916 में इस बंदे ने एक किताब लिखी मैनेजमेंट के ऊपर जिसका नाम है जनरल एंड इंडस्ट्रियल एडमिनिस्ट्रेशन। इनकी फेमस किताब का नाम है जनरल एंड इंडस्ट्रियल एडमिनिस्ट्रेशन। और इस किताब में इस बंदे ने ये कहा कि जो भी फ्यूचर मैनेजर्स हैं, अगर वो 14 principles of management को फॉलो करते हैं तो लाइफ में कभी उनको हार का सामना नहीं करना पड़ेगा, उनको लाइफ में सक्सेस मिलेगा। ये किताब उन्होंने जब 1916 में लिखी थी और आज 100 साल के ऊपर हो गए हैं। इनके बताए गए प्रिंसिपल्स को आज पूरे वर्ल्ड में फॉलो किया जाता है, इसीलिए इन्हें टाइटल दिया गया फादर ऑफ मॉडर्न मैनेजमेंट। तो सबसे पहले एग्जाम में एक मार्क का ऑब्जेक्टिव आता है, फादर ऑफ मॉडर्न मैनेजमेंट किसे कहते हैं, तो आंसर इज henry fayol. तो चलिए देखते हैं कि इस बंदे ने 14 प्रिंसिपल्स कौन से कौन से दिए गए। तो सबसे पहले अगर आप देखोगे ये लिस्ट आपके सामने दिखाई दे रही है। पहला प्रिंसिपल है principle of division of work. Principle का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स? प्रिंसिपल यानी रूल्स। अगर आप इन रूल्स को फॉलो करोगे ना तो आपको काम करना, सी सबसे पहले तो what is management आपने सीखा हुआ है, शॉर्ट रिवाइज करते हैं। What is management? Management is an art of getting things done through people, बराबर है। हमें लोगों से काम करवा के लेना है, तो हम कैसे लोगों से काम निकलवाएंगे, कैसे लार्ज स्केल पे हम बिजनेस करेंगे, बिजनेस को मैनेज करेंगे, तो ये 14 प्रिंसिपल्स को हमने फॉलो करना होता है। तो पहला प्रिंसिपल है principle of division of work, यानी काम को डिवाइड करो, लोगों में काम को डिवाइड करो अकॉर्डिंग टू देयर Skill, qualities, capabilities etcetera. जो बंदा जिस काम में एक्सपर्ट है उसको वो काम देंगे तो काम फटाफट होगा। एक कहावत है दोस्तों, डिवीजन ऑफ लेबर या division of work leads to specialisation. एक ही तरह का काम कर करके ना बंदा उसमें एक्सपर्ट हो जाता है, उसकी काम करने की स्पीड बढ़ जाती है, प्लस उसकी काम की जो क्वालिटी है वो बहुत अच्छी होती है। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि हमने लोगों को काम डिवाइड करके देना है। जो बंदा फाइनेंस में एक्सपर्ट है उसको उस पोस्ट पे रखना है, जो मैनेज करने में एक्सपर्ट है उसको मैनेजर पोस्ट ऑफर करनी है, जो बंदा अकाउंट्स में अच्छा है उसको उस पर्टिकुलर डिपार्टमेंट में हमने अपॉइंट करना है। तो इस तरह से अगर हम काम डिवाइड करके देंगे तो काम फटाफट होगा। चलिए देखते हैं प्रिंसिपल नंबर टू क्या है। Principle number two, principle number two is authority and responsibility. अब ये दो शब्दों का मतलब सबसे पहले पता होना चाहिए। Authority is the right to take decisions. Authority क्या है? राइट यानी power to take decision. Decision लेने की पावर को हमने नाम दिया authority. And what is responsibility? Responsibility का मतलब होता है ऑब्लिगेशन टू परफॉर्म ड्यूटी। यानी मुझे अगर कोई काम दिया गया है या मेरे ऊपर कोई जवाबदारी है तो मुझे उसको बहुत अच्छे से परफॉर्म करना है। अब henry fayol कहते हैं कि दोनों में बैलेंस का होना बहुत ज़रूरी है। बैलेंस होना चाहिए बिटवीन अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी। अगर आप किसी को जवाबदारी देते हो तो अकॉर्डिंगली आपको उसको उतना ही पावर देना है। सिर्फ अथॉरिटी दोगे तो भी काम नहीं होगा, सिर्फ रेस्पॉन्सिबिलिटी दोगे तो भी काम नहीं होगा। तो दोनों में बैलेंस का होना बहुत ज़रूरी है। फॉर एग्जाम्पल पुलिस डिपार्टमेंट की हम बात करते हैं। आपने एक पिक्चर देखी थी नायक। वैसे तो डे टू डे लाइफ का ये एग्जाम्पल है। कई बार ऐसा सुनने में आता है कि पुलिस वाले देख रहे थे, उन्होंने कोई एक्शन नहीं लिया। सोचिए क्यों नहीं लिया। नायक पिक्चर में बताया गया, बसें जलती है तो जलने दो, दुकानें लुटती है तो लुटने दो, no tear gas no arrest. उस पिक्चर में क्यों ऐसा वो सीन आपको याद आ रहा होगा? क्योंकि ऊपर से ऑर्डर थे, यानी पुलिस को कहा जाता है कि आप क्राइम को कंट्रोल करो, लेकिन उनको क्राइम कंट्रोल करने के लिए प्रॉपर अथॉरिटी नहीं दी गई है, सिर्फ उनको रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है। ये भी एक कारण है कि कई बार बंदा अपना काम नहीं कर पाता है। तो इसलिए कहा जाता है कि बैलेंस का होना बहुत ज़रूरी है बिटवीन अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी। अगर आप किसी को कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी देते हो तो रिस्पॉन्सिबिलिटी को परफॉर्म करने के लिए उसको उतना पावर होना चाहिए ताकि वो बंदा सही समय पे सही डिसीजन ले सके और कंपनी के गोल को अचीव कर सके। चलिए प्रिंसिपल नंबर थ्री, डिसिप्लिन।
फ्रेंड्स, डिसिप्लिन का मतलब क्या होता है? डिसिप्लिन का मतलब होता है respect for rules and regulations, strictly following rules and regulations. अब सवाल ये है, कई लोगों को हमने कहते हुए सुना है रूल्स इसीलिए बनाए जाते हैं ताकि हम उसको आसानी से तोड़ सकें। फ्रेंड्स, रूल बनाना भी आसान है, रूल तोड़ना भी आसान है, मुश्किल काम है उसको फॉलो करना। अब सवाल यह है कि रूल्स कहाँ पर है? रूल्स हर जगह पर हैं। आप जिस घर में रहते हो वहाँ के कुछ रूल्स होंगे, जिस समाज में रहते हो वहाँ के कुछ रूल्स होंगे, जिस देश में रहते हो वहाँ के कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होंगे, जिस कॉलेज स्कूल में आपने पढ़ाई की वहाँ के कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होंगे, जिस कंपनी में आप काम करोगे फ्यूचर में तो वहाँ के कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होंगे। तो हमने स्ट्रिक्टली उन रूल्स को फॉलो करना है। और डिसिप्लिन जो है, इनर डिसिप्लिन का होना बहुत ज़रूरी है। अगर डिसिप्लिन व्यक्ति है तो काम लेने में आसानी होगी, काम फटाफट होगा, क्योंकि बार-बार फिर हमें बोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इससे क्या होगा, क्लियर अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगी बिटवीन management एंड एम्प्लॉयज़। तो रूल्स को सबने फॉलो करना चाहिए, जो भी कंपनी के रूल्स हैं, ताकि काम करने में, गोल्स अचीव करने में आसानी हो। Next point is unity of command. Unity of command क्या है? एक लाइन में, एवरी मेंबर यानी every employee of an organisation should receive, every employ should receive order from only one superior, यानी ऑर्डर देने वाला व्यक्ति हमेशा एक होना चाहिए। hindi में एक कहावत है, दो नाव पे सवार नहीं होना चाहिए। अगर आप दो नाव पे सवार हो और वो नाव अपोजिट डायरेक्शन में जा रही है तो आप अक्षय कुमार बन सकते हो। जस्ट जोकिंग फ्रेंड्स। क्या होता है जब बॉस एक से ज़्यादा होता है, यानी सुपीरियर अगर एक से ज़्यादा है, एम्प्लॉय को अगर एक से ज़्यादा लोग कमांड देंगे तो एम्प्लॉय कंफ्यूज रहेगा कि वो किसकी बात माने किसकी बात ना माने। तो इसमें क्या होता है, फिर आपस में डिस्प्यूट्स होंगे, कॉन्फ्लिक्ट्स होंगे, झगड़े होंगे, कंफ्यूजन होगा, क्योंकि employ receives order from more than one superior. इसके लिए कहा जाता है कि बॉस हमेशा एक ही होना चाहिए ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो। तो यूनिटी ऑफ कमांड कहता है कि बॉस हमेशा एक ही होना चाहिए, a person should receive order from one superior only. ये चीज़ हम डे टू डे लाइफ में कई बार अप्लाई करते हैं। कई बार आप होटल में जाते हो खाना खाने के लिए, अगर एक से ज़्यादा लोग ऑर्डर करेंगे ना तो कन्फ्यूजन रहेगा, ज़्यादा डिशेज आ जाएंगे या खाना वेस्ट हो जाएगा। तो ऑर्डर करने वाला व्यक्ति, यस कंफर्म कीजिए, आपस में जितने भी लोग हो एक साथ मिलके ऑर्डर करेंगे तो कन्फ्यूजन नहीं रहेगा। या ऐसा हो सकता है मैं मेरे हिसाब से ये चीज़ें ऑर्डर कर रहा हूँ, आप अपने हिसाब से कीजिएगा। तो ये करना बहुत ज़रूरी है। सब लोग अगर ऑर्डर देंगे तो उसमें प्रॉब्लम होगी, ठीक है। तो सुपीरियर हमेशा एक ही होना चाहिए। Point number 5, that is या principle number 5, unity of direction. See, unity of direction जो प्रिंसिपल है ये एक्सटेंशन प्रिंसिपल है यूनिटी ऑफ कमांड का।
अगर हम सबका गोल एक है, हम सबका गोल यानी ऑब्जेक्टिव एक है, तो हम सबने एक ही डायरेक्शन में चलना है, यानी one head one plan one goal. तो अगर हेड भी एक होना चाहिए, प्लान भी एक होना चाहिए और सारे एक्टिविटीज़ को हमने सिंगल डायरेक्शन में चलाना है, तभी हमारा मेन गोल अचीव होगा। फॉर एग्जाम्पल, कंपनी के प्रोडक्ट का सेल्स बढ़ाना है, मार्केटिंग मैनेजर की हम बात कर रहे हैं, तो भाई एडवर्टाइजिंग तुम देखो, प्रोडक्ट का प्राइस फिक्स करना है तुम देखो, सेल्समैन को क्या देना है, क्या इंसेंटिव्स देने हैं एक्सेट्रा, वो भी आप देखो। इससे क्या होगा, आप सारे एक्टिविटीज़ को एक ही डायरेक्शन में चला पाएंगे और इससे हमें काम लेने में आसानी होगी। अगर सब लोग एक ही डायरेक्शन में काम करेंगे तो मेन गोल अचीव करना बहुत आसान होगा। Next principle, principle of subordination of individual interest to organizational interest. Principle of subordination of individual interest to organizational interest, मतलब हर बंदे ने जो कंपनी में काम कर रहा है उसने अपने म-, जो है इंटरेस्ट को, अपने स्वार्थ को सेकंड प्रेफरेंस देना है। पहला प्रेफरेंस किसको देना है? कंपनी को। पहले तुमने तुम्हारे कंपनी का फायदा सोचना है, उसके तुमने तो उसके बाद आपने अपना खुद का फायदा सोचना है। फॉर एग्जाम्पल, आपने एक पिक्चर देखी थी चक दे इंडिया, उसमें शाहरुख खान बार-बार एक ही डायलॉग को रिपीट करता है कि पहले तुम तुम्हारे देश के लिए खेलो, पहले तुम तुम्हारे देश के लिए खेलो, उसके बाद तुम तुम्हारे स्टेट के लिए खेलो, उसके बाद अगर थोड़े बहुत प्राण बच जाए तो आप खुद के लिए खेलो। यानी हमें खुद का फ़ायदा लास्ट में सोचना है, पहले कंपनी का फ़ायदा सोचना है। क्योंकि दोस्तों कंपनी है तो तुम हो, कंपनी नहीं तो तुम भी नहीं। सोचो जिस कंपनी में आप काम कर रहे हो, अगर आप उसका फ़ायदा नहीं सोच रहे हो तो कौन से बेसिस पे कंपनी तुम्हारी पगार बढ़ाएगी, कौन से बेसिस में तुम्हें इंक्रीमेंट और प्रमोशन मिलेगा। तो हमेशा सबसे पहला प्रेफरेंस हमने हमारे कंपनी को देना है। तो पहले कंपनी का फ़ायदा देखना है, बाद में खुद का फ़ायदा देखना है। That is subordination of individual interest यानी self interest to organizational interest यानी कंपनी का इंटरेस्ट। क्लियर है? Next principle is principle number 7 is centralisation. अब सेंट्रलाइजेशन क्या होता है? सेंट्रलाइजेशन का मतलब होता है concentration of power in few hands. पूरा power, decision making power main लोगों के हाथ में। जैसे कंपनी में सारे डिसीजन लेते हैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स या चेयरमैन लेते हैं, बराबर है। घर में डिसीजन, सारे डिसीजंस कई बार बड़े बुजुर्ग लोग लेते हैं। तो सेंट्रलाइजेशन का मतलब होता है सारा पावर एक ही व्यक्ति या मुट्ठी भर लोगों के हाथ में।
उसका ऑपोजिट वर्ड होता है डिसेंट्रलाइजेशन, यानी सबको सारे पावर्स दे देना। तो ये प्रिंसिपल क्या कहता है, इसको समझने से पहले मेरा आपसे सवाल है, आज के ज़माने में सेंट्रलाइजेशन होना चाहिए यानी सारा पावर एक ही व्यक्ति को होना चाहिए, या डिसेंट्रलाइजेशन सबको सारे पावर दे देने चाहिए, छोटा बड़ा व्यक्ति हो? तो आंसर इज ना तो 100% सेंट्रलाइजेशन चाहिए, ना तो 100% डिसेंट्रलाइजेशन चाहिए।